आज दाउटनेट आप डाउटनेट पर अपने सभी गनित, रसायन, विज्ञान, भौतक विज्ञान और जी विज्ञान के डाउट्स कहकरो सपाया बस प्रशन की फोडो कीचो, एची प्रशन को क्रॉप करो और तुरत विडियो सिलीशन पाओ अभी डाउटनेट करें इसकी घाथ में रिंद दो तो दोस्तो विज्ञान को समस्ते किसे भी पदार्थ की इसको पहले हम सी से प्रदर्शित करते यहां बता देते हैं और यह क्या होता है? यह उश्मा का मान होता है प्रती एकांग का ड्रवयमान पर मतलब M का मान एक रखे तो या फिर प्रति एकांक द्रवयमान के साथी साथ क्या आता है जो तापांतर वह भी एक होना चाहिए तो यहाँ पर तापांतर और द्रवयमान को एक लेंगे तो यह जो उश्मा प्रवाहित होगी किसी पदार्थ में उसको हम उस्पदार्द की विशिष्ट उश्मा कहेंगे क्या हो अगर जो द्रमयमान है वो एक के बराबर ना हो तो प्रती एक आंग द्रमयमान के लिए हम उस द्रमयमान का भाग नीचे दे देंगे ठीक है इससे क्या है द्रमयमान का मान एक भी लेंगे तो Q पटे एक करना पड़ेगा हमको ठीक है अगर तापांतर भी एक डिगरी Celsius न हो तो क्या करेंगे तापांतर को भी नीचे भाग दे देंगे कितनी उश्मा प्रवाहित हुई उससे तो Q क्या है उश्मा है जो की स्वयम एक उर्जा है और उर्जा का मात्रक क्या होता है जूल होता है तो J लिख लेते हैं बटे में M क्या है द्रवयमान है और द्रवयमान का मात्रक किलोग्राम होता है डेल・θĩटर क्या है? तपांतर है तपांतर का मातरक होता है degree Celsius, तो इस तरह के से जुन नीचे की राशी उनको उपर ले जाएंगे तो घात में रिनेग जूड जाएगा. जूल किलोग्राम उपर ले जूड गया तो घात में रिनेग जूड गया, है तो अगर हम विकलपों की ओर देखें तो हमको विकलप करमांग एक वह सहीं दिख रहें क्योंकि यहाँ पर जूल दिया है किलोग्राम की घात में रिनेक है, सेल्सियस की घात में रिनेक है बाकी पर क्या देख रहे हैं, किलोग्राम की घात में रिनेक कहीं पर भी नहीं है तो बाकी सारे वहाये गलत हो जाएंगे और हमारा सहीं विकल्प हो जाएगा विकल्प करमांक A धन्यवाद